नमस्कार, स्वागत है आपका इंडिया समाचार 27 पे। मैं हूँ शिवानी रौतेला आपके साथ। अब 2000 के नोट बंद होने वाले हैं। सितंबर तक की हमारे पास डेट है। आप अपने नज़दीकी बैंक में जाइए, अपने नोट एक्सचेंज करवाइए और ये सब खबर तो आपने सुनी है, लेकिन इस सेगमेंट में, इस सेक्शन में आपके लिए लेकर आई हूँ कि Demonetisation मतलब नवंबर में जो हुआ था हमारे कुछ साल पहले कि जब सारे नोट बंद करवा दिए गए थे, नए नोट आ गए थे, मतलब इतना हाहाकार मच गया था कि हर कोई केवल बैंकों की लाइन में लगा हुआ था। तो Demonetisation और इस बार की notebandi में आखिरकार अंतर क्या है, इस पूरी रिपोर्ट में ये जानिए।
इस बार सिर्फ दो हजार रुपए के नोट सर्कुलेशन से हटाए जा रहे हैं। लोगों को 30 सितंबर तक का वक्त दिया गया है और ये तय कर दिया गया है कि अब तक नोट लीगल टेंडर माने जाएँगे। तो आइए समझते हैं कि 2016 की notebandi से ये कितना अलग है। 8 नवंबर 2016 की वो तारीख शायद ही कोई भूला होगा। ये वो दिन था जब देश के इतिहास में सबसे बड़ी notebandi का ऐलान कर दिया गया था। खुद पीएम मोदी ने राष्ट्र के नाम संदेश में Demonetisation की घोषणा करते हुए कहा था कि आधी रात से 500 और 1000 के नोट लीगल टेंडर नहीं रहेंगे। ये वो आदेश था जिसके बाद देश में उथल-पुथल मच गई। बैंकों की शाखाओं के सामने लंबी लंबी कतारें लगने लगी। एटीएम खाली हो गए थे और घरों में रखे 500 और 1000 रुपए के नोट का कोई मोल ही नहीं रहा। वक्त गुजरे, नए नोट जारी हुए। अब तकरीबन पाँच साल बाद एक बार फिर आरबीआई ने notebandi का ऐलान कर दिया है। हालाँकि इस बार सिर्फ 2000 रुपए के नोट सर्कुलेशन से हटाए जा रहे हैं। 2016 में आखिरकार क्यों हुई थी notebandi और क्या असर पड़ा था? आपको बता दें कि 2016 में हुई notebandi के बारे में अफरा तफरी मच गई थी और लोगों को लगा था कि अब हम क्या करें, क्योंकि कुछ ही ऐलान के कुछ ही घंटे बाद ये लीगल टेंडर नहीं रहे थे। notebandi का फैसला काला धन खत्म करने के लिए किया गया था ताकि जो धन डंप किया जाए वो बाहर निकले। लोगों को नकदी बदलने के लिए सिर्फ 30 दिसंबर 2016 यानी कि तकरीबन 50 दिन का वक्त दिया गया था। supreme court में केंद्र सरकार की ओर से दी गई जानकारी में बताया गया था कि notebandi जाली नोट, आतंकी वित्त पोषण और कर चोरी की घटनाओं को रोकने के लिए बहुत सोच समझकर उठाए जाने वाला कदम था। 2016 में जब पीएम मोदी ने notebandi का ऐलान किया था, इससे पीछे डिजिटल लेन देन का बढ़ावा देने के भी एक बहुत बड़ा मकसद था। notebandi के ऐलान के वक्त 17 लाख करोड़ रुपए की करेंसी नोट चलन में थे। इसके तकरीबन 15 दिन बाद देश में सिर्फ 9 लाख करोड़ की ही करेंसी रह गए, जबकि जनवरी में सिर्फ 7 लाख करोड़ रुपए की करेंसी नोट रह गए थे। अब आपको बताते हैं कि 2000 रुपए के नोट बंद करने के आखिरकार मायने क्या हैं। 2000 रुपए के नोट बंद करने के बाद अफरा तफरी जैसी कोई स्थिति नहीं है, ना ही इससे कोई परेशानी होगी। बैंक इन्हें लीगल टेंडर भी मानी रहेगी, यानी कि नोट 30 सितंबर 2023 तक अवैध नहीं होंगे। एक व्यक्ति एक दिन में बीस हजार रुपए के नोट बैंक से बदल सकता है।
आरबीआई ने बैंकों को 2000 के नए नोट जारी न करने का फैसला दिया है। इसके अलावा लोगों को नोट बदलने के लिए तकरीबन चार महीने, यानी कि 2016 के मुकाबले तकरीबन दो गुना से ज़्यादा वक्त दिया जाएगा। आरबीआई ने इस बारे में भी कहा है कि काले धन और सर्कुलेशन से गायब नोटों की संख्या को देखते हुए ये निर्णय लिया गया है। दरअसल अभी भी 2000 के चौवन करोड़ नोट सर्कुलेशन से गायब हैं, यानी कि तकरीबन डेढ़ लाख करोड़ रुपए सर्कुलेशन में कभी थे ही नहीं, ऐसा मान लीजिए। इसलिए सरकार ने तीन साल पहले ही इन नोटों की छपाई बंद कर दी। 2000 के नोट उस वक्त बंद कर दिए गए थे जब वो चलन में ज़्यादा नहीं थे। पिछले तीन साल से 2000 का नया नोट कोई छपा ही नहीं। इसमें हो रही लगातार गिरावट को देखते हुए वर्तमान में तकरीबन 200 करोड़ 2000 के नोट चलन होने का अनुमान लगाया जा रहा है।
तो देखा आप लोगों ने कि क्या अंतर है Demonetisation में और notebandi में। अब आपकी इस बारे में क्या राय है या आपकी जेब से कितना पैसा आप एक्सचेंज कराने जाएँगे, वो हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएँ।